Do you want money? Lots of money. खूब सारा पैसा चाहिए न? ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, ये ख्वाइशे है, वो ख्वाइशे है, सारी लग्शरीस चाहिए. कई लोगों को अपने ज़रूर पूरी करने के लिए मनी चाहिए. तो क्यों ना आज हम एक मनी स्पेल करें. मनी स्पेल, जिससे कि हम पैसे को अच्छाट कर सकते हैं. और वो आज के दिन अगर किया जाए, तो उसके रिजल्स बहुत ही बहतरीन रहते हैं. मैं हूँ आपके अपने सोल में चबाना, और आज मनी स्पेल लेके आपके लिए आई हूँ इस पूर्णमाशी के दिन. ये स्पेल हर बहीने पूर्णिमा के दिन आप करिए और फिर उसके रिजल्स देखिए. तो चलिए हम शुरू करते हैं हमारा ये मनी स्पेल. आपको क्या के चीज़े चाहिए? चलते से कलेक्ट करिए. एक ग्रीन कलर के कैंदल चाहिए. सिनिमम चाहिए. अगर आपके पार सित्रिन क्रिस्टल है, तो उसके कुछ टुकडे चाहिए. अगर ब्लेस सेट है तो वह भी चलेगा. थोड़ा सा नमक चाहिए. ग्रीन कलर का पैंड चाहिए. एक बलेट. और बहुत सारी positivity, faith तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना money spell All the best चलिए शुरू करते हैं अपना money spell आपको क्या करना है सबसे पहले सबसे पहले अपने kitchen में जाना है obviously एक plate लेके आना है इस सरह से एक plate लेके आना है और आप देख सकते हैं मैंने इसके उपर green color से एक pentacle बनाया हुआ है हमारे tarot cards में इसे pentacle कहते हैं और pentacle जो है money attract करता है पैसा attract करता है बिल्कुल इस तरह से जब आपना ritual करने आप बैठेंगे आप एक ये green pen से एक pentacle बनाएंगे ठीक है? pentacle बनाने के बाद आपको क्या करना है? अगर आप किसी business में हैं, कोई काम करते हैं, job में हैं आपके बस visiting card है, आपका कोई भी एक official जो जिसके थूँ आप money को attract करना चाहते हैं कोई भी official आपका organization है, institute है, जहां पे आप काम करते हैं कहिने जी आपका passbook ही है या checkbook भी है, वो भी आप रख सकते हैं उसको अपने इसके पास, plate के पास आपको रखना है, ये मेरा visiting card है soul meat शबाना का, तो हम इसको अपना visiting card पॉन यहां रख रहे हैं ठीक है? उसके बाद आपने क्या करना है? एक green color की candle लेनी है, obviously आपसे बहुत सारी लोगों के पास ये green color की candle है जो कि आप लोगों ने मुझसे मंगवाई थी, ये एक healing candle है ये ordinary candle से अलग है, क्यों? क्योंकि ordinary candle में वो oils, वो herbs, वो chantings नहीं होते हैं जो हम ये जो candle बनाई है, इसके अंदर वो oils है, वो chantings है, वो herbs है जो कि इसे healing mode पे लेके आते हैं, healing बनाती है In fact, इसके अंदर वो सारे ingredients हैं, जिससे कि हम money attract कर सकते हैं ये green color की candle, हम जो हैं, आपके इनहां पे affirmation भी लिखावा है May prosperity flow freely through my life I sense a natural attraction to wealth and its converts Let me embrace prosperity in all forms जब आप अपना start करें, आप इसको read करें और उसके बाद आप इस candle के उपर से ये cover हटा दी Candle को आपको cover के साथ नहीं जलाना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है बहुत से लोग जो हैं, candle को cover के साथ जलाते हैं जिससे कि उनकी candle पूरी complete जलती नहीं है चलिए, अभी मैं सिर्फ आपको ritual करने के लिए ये paper नहीं हटा रही हूँ आपको क्या करना है? इसको इस तरहा से pentacle के बीच में आपको इसको place कर देना है इसको place करने के बाद आपको क्या करना है? उसको आपने थोड़ा सा salt लेना है और जो ही salt है इसको इसके protection, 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 protection क्या होता है? जब हम कोई भी spell करते हैं, कोई भी magical activity करते हैं, कोई भी उपाई करते हैं तो उसको हमें negativity से बचाने के लिए salt का उपयोग जरूर करना चाहिए जिससे कि आपका जो भी spell है, आप जो भी solution कर रहे हैं, remedy कर रहे हैं उसमें कोई भी negative effect न आए तो आपने जब इसको यहां से चारो तरफ से आपने salt को sprinkle कर दिया, उसके बाद आप क्या करेंगे? उसके बाद आप यह cinnamon sticks लेंगे, जो कि मैंने आपको ingredients में लिखावा है आपने यह पढ़िएगा वहां से, यह cinnamon sticks हैं इनको आप इस तरह से अपने candle के आसपास जो हैं डालते जाएंगे और switch word add count, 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 add count करिंसी हो, मैं coins की बात कर रही हूँ, जैसे आप देख रहे हैं, यह में पास 2 रुपीस का coin है, 5 रुपीस का coin है, 10-50 वैसे का coin है, जो कि अब नहीं चलता है, और साथ में मुझे यह fengshui coins है, आप इनको भी use कर सकते हैं, आप जो मंदिर में रखा हुआ होता है, चांडी का सिक्का उसको भी use कर सकते हैं, आप गिन्नी भी use कर सकते हैं, सोनी के गिन्नी भी use कर सकते हैं, अब जो आपके पास available है, आप उसको use करिए, तो मेरे पास यह available था, तो मैंने अपने यह fengshui coins यहाँ पर रखे, और add count, add count आप करते रहिएगा, पूरे throughout, उसके बाद, इसको करने के बाद, अगर आपके पास citrine crystal के छोटे छोटे चुक्रे हैं, अगर आपके पास citrine के छोटे चुक्रे नहीं है citrine crystal, यह money abundance attract करता है, अगर नहीं है, तो आप मंगा सकते हैं, अगर है, तो आप बिल्कुल इसको use करिए, यह जो crystal है, इनको भी add count, add count, add count करके, चावरो तरफ आप candle के जाल देंगे, चिक है, अब मेरे पास एक यह oil है, money oil, यह जो money oil है, यह आपको ऐसे नहीं मिलेगा, यह आपको मेरे से मिल सकता है, अगर आपको चाहिए, तो, यह money oil लेकि आपको जो है, अपनी candle के उपर sprinkle करना है, add count, add count, add count, add count, add count करते रहना है, और इसको, इसको as a sprinkle करते रहना है, ठीक है, इसको करने के बाद आपने क्या करना है, अब आपकी बारी आई, candle lit करने की, हाँ, बी share, like, comment तो बनता ही है, वो तो आप करी देंगे, और साथ में इसको जब भी आप practice करें, पौन नमाशी के दिन, तो कोशिश करिए, अकेले में करिए, किसी को मत बताईए, late night करिए, around 11, 12, और अगर चांदी रात में करें, वो तो और भी सोने पे सुहागा होगा, ठीक है, अब आपको क्या करना है, आपका ये add count, add count आप करके आपका ये जो alter है, वो तयार हो चुका है, इसको करने के बाद, आपको क्या करना है, इसको अब आपको लिट करना है, लिट करने के बाद, आपने इसको जला दिया, मैंने पेपर नहीं हटाया है, इसका cover नहीं हटाया, पर आप प्लीज ज़रूर हटाईएगा, इसको पेपर के साथ मत जलाईएगा, चलिए, हमने आप लिट कर लिया, अब लिट करने के बाद, आप अपने हातों को इस तरहां से जॉइन करेंगे, आप इसको स्टेंगिंग मोड में कर सकते हैं, आप इसको सिर्फ चांटिंग के मोड में कर सकते हैं, आपको क्या करना है, तीरवान का तेन बार चांट करने के बाद, इसके पास आपको बैठना है, इसको एक घंटा, दो घंटा जलने दी, जितना ये जल सकती है, फिर आपको जब आपको लगे कि अब आपको नीम दारी है, अब आपको सोने जाना है, तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ इसको इस तरहां से बुझा देना है, और इसको नौर्थ डारेक्शन, अपने घर के नौर्थ डारेक्शन में इसको प्लेस करना है, और साथ में आपके पास ग्रीन कलर का कोई कपड़ा है, सैशे है, कुछ भी ग्रीन कलर का है, उसके अंदर ये सारा का सारे ingredients आपको डाल दीना है ठीक है और फिर इसको आप अपने सेफ में रख सकते हैं आप अपने पर्स में रख सकते हैं और हर महीने पूर्ण माशी वाले दिन आपको जो है आपने ये जब तक ये candle खतम नहीं हो जाती तब तक ये ingredients इसके साथ में काम क करेंगे एवरी पूर्ण माशी आपको फिर से प्लेट पे पेंटिकल बनाना है candle को रखना है और ये जिस तरह से पूरा मैंने प्रक्रिया आपको बताईए आपको दुबारा से करना है ये आपको करना है और रोज एवरी डे सिक्स मिनट के लिए आपको नौट डालेक्शन में इसको रखके लिट करना ही करना है किसी दिन अगर आपका मिस भी हो जाता है तो no issues उससे कोई भी प्रावब्लम नहीं होने वाली है वहम का क्योंकि कोई इलाज नहीं होता अगर आप अपने मन में वहम रख लेंगे कि ओ मैने आज तो लिट नहीं करी अपनी candle तो वह वह वेहम जो है जरूर कुछ आपको निराश कर सकता है लेकिन वेहम नहीं करना है आपको बस क्या करना है आपको फेट के साथ रोज 6 मिनिट के लिए इसको लेट करना है किसी दिल में सोजाए कोई बात नहीं next Pundamashi again you have to repeat the ritual so money flow money grow money shine at count divine at count divine at count divine may you have lot of money prosperity growth in your life all the best